Jai Hind साथियों, नमस्कार। सैनिक समाचार इंडिया में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे मुद्दे की और मुद्दा है Toll Tax. पिछले एक महीने से आपको अलग अलग तरीके के लेटर दिखाकर गुमराह किया जा रहा है, लेकिन आपको काम की बात या कानून के बारे में कोई नहीं बता रहा है कि Toll Tax का नियम क्या है। इसलिए अफवाहों से बचें, सतर्क रहें। मैं पहले कुछ एक फेक लेटर्स आपको दिखाऊंगा जिसके जरिए आप यूट्यूब पे वीडियोस देखते हो। ये जो मैं लेटर बता रहा हूँ ये सभी लेटर फेक्स है, किसी ने एडिट करके अपलोड किया हुआ है और गूगल में जब सर्च करते हैं तो यही लेटर सामने आते हैं। सबसे पहले आप एक लेटर देखें, ये लेटर जारी किया गया है नवंबर 17 2006 को और इस लेटर ने जितनी सुर्खियां बटोरी है इसके अलावा कोई भी लेटर गूगल के ऊपर नहीं अवेलेबल है जिसका लोगों ने मिसयूज किया हो। इसमें लिखा हुआ है एग्जम्पशन फ्रॉम Toll Tax. यहाँ पे कुछ ही एक रेफरेंस दिया हुआ है, नीचे लिखा हुआ है defence personnel oblique ex serviceman and their families are exempted from paying tax on production of I card. ये लेटर कोई साइन नहीं है, यहाँ पे एस डी करके कर्नल संजीव पुरी लिख दिया, जनरल मैनेजर सीएम, नीचे अथॉरिटी लिख दिया 2003 की, जिसमें कोई डेट नहीं है, डेटेड नवंबर 2003। ये पूरा का पूरा एक फेक और एडिटेड लेटर है। ऊपर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ फ़ोन नंबर में zero double one two four nine eight, आप समझ गए होंगे कि ये नंबर कहाँ के होते हैं। इंडिया में तो ये नंबर होते नहीं है। तो ये एडिटेड लेटर है और इस लेटर के कारण कई Ex-servicemen को टोल प्लाजा के ऊपर शर्मिंदगी का एहसास होता है जब वो कहते हैं कि ये लेटर है एनएचएआई का और हमारे को Toll Tax Exempt है, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि Ex-servicemen को भी और उनकी फैमिलीज को भी I card दिखाने के ऊपर Toll Tax का भुगतान नहीं करना पड़ेगा। तो अब के बाद, आज के बाद आप इस लेटर को कहीं पे भी ना दिखाएं, ये लेटर फेक है। अब इसी प्रकार के और भी आपको बहुत सारे लेटर देखने को मिलेंगे गूगल में आप सर्च करेंगे तो। देखिए ये सब लेटर जो है पूरे फेक लेटर है। ये लेटर जो अभी मैं आपको दिखा रहा था वही लेटर है नवंबर 17 2006 का। इसके अंदर एक और अच्छी बात की हुई है कि नीचे स्टाम्प लगा दी गई है। अब ये स्टाम्प किसकी है? महेश बाल्दी, विशेष कार्यकारी अधिकारी, नगर सेवक, उरण नगर परिषद। किसके साइन है, कहाँ की स्टाम्प है, क्यों लगाई गई है? इसमें भी कोई साइन नहीं है, लेटर वो सेम है। ये भी लेटर फेक है और इसके ऊपर जो स्टाम्प है लगाई हुई है ये भी फेक है। कई Ex-servicemen इस लेटर को प्रिंट आउट करके बड़ी शौक से अपने पर्स में रखते हैं, गाड़ी में रखते हैं, टोल प्लाजा पर जाते हैं तो इस लेटर को दिखाते हैं, तो ऐसा कोई लेटर नहीं है। इस लेटर को पढ़ के ही आप जान पाएंगे कि ये लेटर फेक है, जो मैंने आपको पहले इसके बारे में समझा दिया है।
अब एक लेटर 13 अक्टूबर 2022 को headquarter W S C I F Subroto park से जारी किया गया है, जिसमें लिखा हुआ है एज पर डिस्ट्रीब्यूशन लिस्ट। अब इस लेटर की यदि हम तहकीकात करने जाएं तो 13 अक्टूबर 2022 को लेटर ये जारी हुआ है और 14 नवंबर 2022 जो कि अभी तक आई नहीं है, ये 11 एयरफोर्स हॉस्पिटल में रिसीव हो चुका है, यानी एडवांस लेटर रिसीव हो चुका है और नीचे लिखा हुआ है 9 दिसंबर। अब इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? क्या आपको ये इतना जो देखने के बाद कहीं से लगता है कि ये लेटर ओरिजिनल है? अब लेटर को हम यदि ओरिजिनल मान लें तो इतना एडवांस कौन चलता है? एक दो महीना एडवांस चल रहा है जो कि आगे की डेट डाल देता है कि रिसीव होने की 14 नवंबर 2022। इस लेटर में कहा गया है कि जो Serving Soldiers है वो चाहे ऑन ड्यूटी हो चाहे ऑफ ड्यूटी हो, यदि वो टोल प्लाजा पर I card दिखाएंगे और अपनी प्राइवेट कार में भी यदि यात्रा कर रहे हैं तो उनको Toll Tax Exempt दिया जाएगा। बात ये सही है क्योंकि ये नियम में लिखा हुआ है, कानून में लिखा हुआ है, लेकिन ये लेटर सच्चा है या नहीं इसके बारे में कोई नहीं कह सकता है, तो हम इस लेटर को भी फेक मानेंगे। अब जो असली बात है, ओरिजिनल बात है, वो मैं आपको बताऊंगा। अब मैं आपको बताऊंगा Indian toll army and air force act 1901 के बारे में, और यही असली कानून है जिसके अंदर आर्मी और एयरफोर्स के बारे में लिखा हुआ है कि किन किन सोल्जर्स को, अफसर्स को, एयरमैन को, या जो कैरियज होता है, इसके अलावा कौन सी गाड़ियां हैं, उनको Toll Tax में एग्जेम्प्ट किया जाएगा। अब इसके बाद नेवी को भी इस एक्ट के अंदर शामिल कर लिया गया है। तो तीनों जो Armed Forces में तीनों यूनिट है, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी, उनके किन सोल्जर्स, अफसर और एयरमैन या सेलर्स को Toll Tax Exempt है, इसके बारे में मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। आप आज ही इस बात को कंप्लीटली समझ लें और उसमें Ex-servicemen के बारे में क्या लिखा हुआ है वो भी मैं आपको बताऊंगा।
ये देखिए, जिस कानून की हम बात कर रहे हैं वो कानून आपके सामने है, the Indian tolls army and air force act 1901। अब इस कानून के सीधे हम Toll Tax Exemption वाले पैराग्राफ में चलते हैं। बाकी इसकी पीडीएफ में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप कंप्लीटली पढ़ सकते हो। अब exemption from tolls, the following person and property, namely all officers, soldiers and airmen of the regular forces, any irregular corps. आप समझ गए होंगे, जो एक्टिव सोल्जर यानी serving officers, soldiers and airman, उसके बाद में नेवी को भी यहाँ पे शामिल कर लिया गया है। तो जो Serving है वो चाहे ऑन ड्यूटी है चाहे ऑफ ड्यूटी है, उनको Toll Tax Exemption है। नेक्स्ट आता है all members of the TA and NCC When on duty और when proceeding to और रिटर्निंग फ्रॉम ड्यूटी, यानी जो आर्मी, एयरफोर्स और नेवी के ऑफिसर्स और जवान है वो चाहे ऑन ड्यूटी रहे चाहे ऑफ ड्यूटी है, उनको Toll Tax Exempt है। जबकि टेरिटोरियल आर्मी और एनसीसी के जो कैंडिडेट है वो यदि ड्यूटी से लिंक्ड कहीं ट्रेवल कर रहे हैं तभी उनको Toll Tax में एग्जेम्पशन है। तीसरी कंडीशन है all officers, soldiers and airman of the Indian reserve forces. जो इंडियन रिजर्व फोर्सेज जितनी भी है, यदि उनको सर्विस, ट्रेनिंग और मस्टरिंग के लिए बुलाया जाता है या फिर ये सर्विस, ट्रेनिंग और मस्टरिंग कंप्लीट करने के लिए वापस घर जा रहे होते हैं, तभी उनको Toll Tax Exemption है। वो प्रॉपर अथॉरिटी दिखाएंगे तो Toll Tax Exemption मिलेगा, इसके अलावा उनको एग्जेम्पशन नहीं है। नेक्स्ट देखिए, all authorised followers of the regular forces, the territorial army और द एनसीसी और एनी इरेगुलर कॉप्स। नेक्स्ट है all members of the families of officers, soldiers, airman और ऑथराइज्ड फॉलोवर ऑफ द रेगुलर फोर्सेस और एनी इरेगुलर कॉप्स। लेकिन कंडीशन क्या है, when accompanying any body of troops और एनी ऑफिसर, सोल्जर, एयरमैन और ऑथराइज्ड फॉलोअर्स देयर ऑफ ऑन ड्यूटी और ऑन द मार्च। यानी इनको भी जब एग्जाम्पशन तभी मिलेगा जब वो फॉलो कर रहे हैं, यानी साथ में जा रहे हैं ड्यूटी के दौरान या कोई मार्च हो रहा है उस दौरान। और फाइनली इसमें बताया हुआ है कि ऑल प्रिजनर्स अंडर मिलिट्री और एयरफोर्स एस्कॉर्ट, यानी जितने भी कैदी है जो मिलिट्री अथॉरिटी के अंडर में है और जो एयरफोर्स के एस्कॉर्ट हैं, ये यदि अपनी ड्यूटी के दौरान या प्रिजनर को एक जगह से दूसरी जगह मूव करवाते हैं तब उनको Toll Tax में एग्जम्पशन है, इसके अलावा नहीं। अब आगे यहाँ कैरिएज, हॉर्सेज और बैगेज के बारे में बात की गई है, तो इसको हम डिटेल में यहाँ पे नहीं जाएंगे। हमारा जो मेन मकसद ये था कि जो Serving और Ex-servicemen उनमें किन किन को और कब कब Toll Tax Exemption है, तो मैं यहाँ पे जो पैरा थ्री का ए और बी दोबारा आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ कहा गया कि जितने भी Serving ऑफिसर, सोल्जर, एयरमैन और सेलर्स, वो चाहे ऑन ड्यूटी है चाहे ऑफ ड्यूटी है, उनको Toll Tax Exempt है। और दूसरा टीए के और एनसीसी के जितने भी सोल्जर्स है, कैडेट है, वो यदि ड्यूटी के दौरान ही मूव कर रहे हैं कहीं एक जगह से दूसरी जगह, तभी उनको Toll Tax में एग्जेम्पशन है। और तीसरा है जो रिजर्व फोर्सेस के जितने भी जवान हैं उनको यदि सर्विस, ट्रेनिंग और मस्टरिंग के लिए बुलाया जाता है तो Toll Tax Exemption है। और ये कंप्लीट होने के बाद यदि वह वापस घर जा रहे हैं तो उस समय उनको Toll Tax में एग्जेम्पशन है, इसके अलावा किसी को भी एग्जेम्पशन नहीं है। तो यहाँ पे आपको कानून के बारे में समझाने का मेन मकसद ये था कि कई तरीके के यूट्यूब वीडियोस यूट्यूब में सर्कुलेट किए जा रहे हैं कि Toll Tax में Ex-servicemen को भी एग्जाम्पशन मिल गया है, तो वो Ex-servicemen टोल प्लाजा पर जाते हैं और वहाँ पर शर्मिंदगी महसूस करते हैं। इसलिए आप अपना टोल पे करें। जब भी Ex-servicemen को Toll Tax में एग्जाम्पशन दिया जाएगा तो भारत सरकार उनके लिए कानून बनाएगी और वो कानून ही आपके लिए काम आएगा। ये बीच में जो फेक लेटर चल रहे हैं उनके ऊपर ध्यान ना दें, अफवाहों से बचें। फास्टैग के आने के बाद एनएचएआई और ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री द्वारा कुछ एक अपने लेवल के ऊपर पॉलिसी लेटर जारी किए गए हैं, लेकिन उन लेटर का अस्तित्व तब तक नहीं है जब तक कि जो army and air force tolls exemption act 19-1 में कोई अमेंडमेंट ना हो। तो उस अधिकारी, जेसीओ और जवान को टोल प्लाजा कर्मियों द्वारा रेस्पेक्ट दिया जाएगा, सैल्यूट दिया जाएगा। लेकिन ये बातें रह जाती है साइड में। उल्टा उस अधिकारी, जेसीओ और जवान को टोल प्लाजा पर टोल ना पे करने की वजह से। तो साथियों, ये थी जानकारी आपके लिए कि हमेशा आप कानून के साथ चलें, कानून के हिसाब से बात करें। और आपको यदि Toll Tax Exempt नहीं है तो आप टोल प्लाजा पे जाके वहाँ पे खड़ा रह के और अपनी बेइज्जती ना करवाएं, अपना टोल पे करें और वहाँ से चलते बने। साथियों, इस video में इतना ही। मिलते हैं अगले video में एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।